हेलो दोस्तो इस वीडियो में आप लोगों के लाया हूँ बेस्ट एंडरोईड सेटप अगर आप अपने फोन के पुराने लुक एंड फिल से बोर हो चुके हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है ये एक न्यू सीरी जहाँ पे मैं हर अप लोगों के लिए एक न्यू बेस्ट एंडरोईड सेटप लाऊंगा जहाँ पे आप अपने फोन के इंटरफेस, लुक, आइकन एंड डिजाइन को चेंज कर सकेंगे तो हेलो दोस्तों मैं नाम है सोनू और आप देख रहें टेक मुंबई कर चलिए स्टार्ट करते हैं तो इस स्टेटप के लिए आपके फोन में इन चार एप्स का होना जरूरी है मैंने वीडियो के डेक्स्क्रिप्शन में इन सभी का लिंक दिया है तो आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको अपने फोन में नोवा लॉंचर को डिफॉल्ट लॉंचर बनाना है उसके लिए आपको बस इस पे क्लिक करके अब आपको अपने स्क्रिन पे टैप करके रखना है और सेटिंग के ऑप्शन में जाना है यह कहें नोवा लॉंचर के सेटिंग में जाना है उसके बाद आपको डेक्स्टॉप पे जाना है और डेक्स्टॉप ग्रिट पे क्लिक करके 5 to 5 कर देना इसे और फिर नीचे जाके Page Indicator को None कर देना फिर back आके App Drawer में जाना है आपको App Drawer में आपको इसके Size को 5.5 कर देना उसके बाद आपको Swipe to Open पे क्लिक करना है फिर back आकर आपको Dock पे जाना है उसके बाद Dock Background पे क्लिक करना है और उसके बाद जो ये 3rd option है Rounded वाला वहाँ पे आपको Select करना है उसके बाद आपको Color Choice करना है मैंने यहाँ Black लिया है आप यहाँ पे कोई भी Color Choice कर सकते हैं और उसके बाद आपको इसके Transparency को 50% कर देना है आप Back आजाना है उसके बाद आपको जाना है Look and Fill में और यहाँ पे आपको Pixel आइकन जो है उसको अपलाई कर देना है तो ये थी Nova App के Settings रिडर नान पे आपको दिखे गाँ यहाँ पे कि आपके आइकन जो हो चेंज हो गए और Swipe करने पे आपके मेनू ओपन हो जा रहे है अब जो यहाँ पे App Drawer है आपको इसको यहाँ से रिमूब कर दिना है इसके बदले आप यहाँ पे कुछ भी रख सकते है तो मैं जैसे यहाँ पे Music रख लीका अब इसके बाद जाना है आपको अपने Wallpaper में अब इसके बाद आपको अपने Widget को यहाँ पे Add करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पे Home पे Tap करके रखना है और विजिट में जाना है नीचे जाने पे आपको जूपर विजेट दिखेगा इसको Tap करके Home पे लाना है और इसको टाइप परकर आप इसकी साइस को बढ़ा सकते हैं अब इस पे क्लिक करके आपको going कि यहां पर आपको बहुत सारे विजिट मिल जाएंगे तो आप आपने मन पसंस विजिट को यहां पर लगा सकते हैं जैसा कि मैंने यह अपलाई के अत्या था मीचे जाने पर आपको यहाँ पर size कम जागा करने का option भी मिल जाएगा तो बस return home पर आ जाना है और यहाँ पर आपको आपका widget मिल जाएगा उसके बाद मैंने यहाँ पर एक time भी रखा था तो उसके लिए आपको फिर से अपने home screen पर click करना है विजिट में जाना है और एक जोपर विजिट को tap करके return लाना है इसे भी resize कर लेंगे और tap करके फिर से minimal जाएगा जाना है तो एक छोटा से area जिसके विए से हम यहाँ पर एक छोटा सा कोई भी विजिट लेंगे तो जैसे कि यह ले लिया मैंने और इसके size को थोड़ा बढ़ा देता हूँ हूँ और अगर आपको इसके icon को change करने तो बस इस पर tap करके रिखिये और edit में जाईए और उसके बाद आप यहाँ पर click करके आपके इसाथ पर किसी भी icon को select कर सकते हैं यह था इस विक का best android setup अगर आपको इस setup पसंद आ है तो इस वीडियो को like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए इस अगर आपको कोई comment या query है तो निची comment कीजिए मैं उसका answer करूँगा और इस तरह के और भी setups के लिए आप आमरे चैनल को subscribe कर लिए और बाजू में देए के bell icon पे भी click कर लिए इसके आपको आमरे वीडियो मिलते रहेंगे और मैं मिलता हूँ आपको एक और नही वीडियो में तब तक लिए बबाई